केजरीवाल जी, भगत सिंह जी देश की स्वाधीनता के लिए हंसते हंसते चढ़े थे। आपने दारू के ठेकों में भ्रष्टाचार करने के लिए आज आप जेल के अंदर हो। कृपया करके अपने मुंह से इस तरह के बड़े देश के महापुरुष का नाम भी मत लें, क्योंकि आप इस युग के सबसे बड़े भ्रष्टाचारी हैं। जो चार तारीख को चार बजे, क्योंकि वो तो जेल में रहेंगे, तो वो अपनी स्क्रिप्ट आज ही पढ़ के जा रहे हैं। बाकी के नेता चार तारीख को चार बजे यही बोलेंगे, ईवीएम। अरे ईवीएम खराब नहीं है, आपके, आपने, आपका जो मॉडल है देश को र-, सामने जो आपने रखा है उसको देश के मतदाताओं ने अस्वीकार कर दिया है। आपने जो देश को, अ, भ्रष्टाचार का, का जो आपने एग्जाम्पल सेट किया गया है उसको देश के लोगों ने नकार दिया है। जिस तरह से हमने देखा चुनाव के दौरान भी और दारू के काम में, ये दा-, दारू से आम आदमी पार्टी का ऐसा रिश्ता है कि पंजाब के मुख्यमंत्री तो दारू की ऐसी अवस्था में पहुंच गए थे कि फ्रैंक, फ्रैंकफर्ट हवाई अड्डे में उनको not fit to fly बोला गया, और यहाँ पर मुख्यमंत्री दारू के, अ, भ्रष्टाचार में अंदर, पूर्व उप मुख्यमंत्री दारू के भ्रष्टाचार में अंदर, जो हेल्थ मिनिस्टर है वो भ्रष्टाचार के आरोप में अंदर, जो अरविंद केजरीवाल जो अपने आप को एक नई राजनीति बताना चाहते थे, उन्होंने भ्रष्टाचार के नए रिकॉर्ड स्थापित करने का काम किया है। देखिए, सबूत नहीं मिलते तो क्या सुप्रीम कोर्ट उनको वापस जेल में डालती? क्या सुप्रीम कोर्ट, क्या अरविंद केजरीवाल जी ये कहना चाहते हैं कि कोर्ट भी मैनिपुलेटेड है, कॉम्प्रोमाइज्ड है? सुप्रीम कोर्ट जैसी संस्था पर वो आरोप लगा रहे हैं। उनको सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इनको इतने दिन बाहर रखो, वापस अंदर लाओ, क्योंकि अगर ये बाहर रहे तो सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट जैसे संस्था पर, जिस पर देश के हर व्यक्ति का अंधविश्वास है, अटूट विश्वास है, उस पर केजरीवाल जी प्रश्न चिन्ह लड़-, लगाना चाह रहे हैं। सरकार जेल में नहीं डालती है, न्यायालय जेल में डालते हैं, और न्याय, वही न्यायालय ने आपको पंद्रह बीस दिन प्रचार के लिए बाहर आने की भी अनुमति दी है। ध्यान रखिए, इसमें सरकार का कोई लेना देना नहीं है। ये कलयुग के सबसे बड़े भ्रष्टाचारी हैं जो अपने आप को आज भगत सिंह से तुलना कर रहे हैं, जबकि वो दारू के ठेकों में भ्रष्टाचार के कारण जेल में है। अभी नौ दिन का सबसे बड़ा टेम्परेचर दिल्ली में था, दिल्ली में पानी की पूरी अव्यवस्था थी। भारतीय जनता पार्टी के सारे सदस्य कार्यकर्ताओं ने सोए हुई सरकार को जगाया है। तो केजरीवाल जी की जेल जाने का इंतजार कर रही थी क्या आतिशी जी? क्योंकि जेल जाने तक तो वो केजरीवाल जी की प्रोटोकॉल ड्यूटी में होगी, जेल जाने के बाद इनको याद आ रहा है। तो आतिशी का और आम आदमी पार्टी के नेताओं का पहला कर्तव्य केजरीवाल जी है, दिल्ली के लोग नहीं है, उससे ये बात साबित हुई।